नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra mishra में। आज हम बात करेंगे आज के कन्या राशि के दैनिक राशिफल की, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 23 जून 2021 बुधवार का दिन है और ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष चतुर्दशी तिथि है। नक्षत्र है आज अनुराधा और अभिजीत मुहूर्त की अगर बात करें तो आज दोपहर ग्यारह बज के छत्तीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के पच्चीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह पांच बजकर चौबीस मिनट पे और चंद्रमा गोचर कर रहे हैं वृश्चिक राशि पर। आज का जो अशुभ समय होगा वह होगा शाम चार बजकर तीन मिनट से लेकर शाम पांच बजकर नौ मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के कन्या राशि के दैनिक राशिफल की और यह प्रोडक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कन्या राशि के जातकों आज खुशी से उछल पड़ोगे क्योंकि आज खुशियां आपके घर में दस्तक दे रही है। आज आपका मान सम्मान बढ़ेगा। कन्या राशि के जातकों आज आपका ऑफिशियली काम काफी बेहतर रहेगा। अगर ऑफिस का काम कोई रुका हुआ था तो वो कार्य पूरा होता नजर आएगा। आज मार्केटिंग के क्षेत्र से काफी अच्छा धन लाभ होने के योग बन रहे हैं कन्या राशि के जातकों। आज आप अगर लोन वगैरह के लिए आवेदन दिए थे तो वो मंजूर होता हुआ नजर आएगा। यानी कि आज आपका बैंकिंग के क्षेत्र से काम अगर कोई अटका हुआ था, रुका हुआ था कन्या राशि के जातकों, तो वो पूरा होता हुआ आज नजर आएगा और आकस्मिक धन लाभ के योग भी बन रहे हैं। आज पैतृक संपत्ति के मामले में भी आज आपको काफी मुनाफा देखने को मिलेगा। आज फैसला आपके पक्ष में आ सकता है। कोर्ट कचहरी के मामले में कन्या राशि के जातकों आज आपके पक्ष में फैसला आ सकता है। प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आज भरपूर सफलता मिलने की संभावना बनी हुई है। आज अपने प्रतिभा आज अपने प्रतिभा का लोहा बनवा सकते हैं और कार्यक्षेत्र में आज आपकी मनचाही फलों की प्राप्ति होगी। जीवन में चल रही जो धन संबंधी समस्याएं थी उसका समाधान होगा। लंबे एवं छोटी यात्राएं हो सकती है, विदेश की यात्राएं हो सकती है या फिर अपने बिजनेस व्यापार से रिलेटेड कोई यात्रा कर सकते हैं। हालांकि आपको यात्रा करते समय कन्या राशि के जातकों अपने कीमती सामान की रक्षा, यानी कि अपने जो सामान ले जा रहे हैं उसकी सुरक्षा और रक्षा दोनों करें, क्योंकि थोड़ी सी भी लापरवाही आपके लिए चोरी होने का डर बना रहेगा। हालांकि ग्रह स्थितियां कह रही हैं आज के दिन काफी अच्छे योग बन रहे हैं कन्या राशि के जातकों, जिसका सीधा सीधा लाभ होगा। कैरियर की अगर शुरुआत करें तो कैरियर में उच्च पद की प्राप्ति व प्रमोशन के योग बने हुए हैं। आज आपके बॉस आपके वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बेहतर तालमेल होगा। बॉस आपके काम की तारीफ करेंगे कन्या राशि के जातकों। तमाम कार्यों से आज आपको लाभ की स्थिति बनी हुई है। कन्या राशि के जातकों अगर कोई रुका हुआ था, आपका पेंडिंग काम था आपके बिजनेस कैरियर में, तो वो आप पूरा करते नजर आएंगे। स्टाफ के लोगों का सहयोग प्राप्त होगा। किसी बड़ी कंपनी से यानी मल्टीनेशनल कंपनी से ऑफर आ सकता है आपके जॉब के लिए। कन्या राशि के जातकों अगर आज आप अपने पार्टनर के साथ, जो लव पार्टनर है, उनके साथ घूमने फिरने का मन बना रहे हैं तो काफी अच्छा समय रहेगा, लेकिन ज्यादा लंबी दूरी या ना की यात्रा ना करें। हालांकि आज एक दूसरे के साथ ज्यादा से ज्यादा समय बिताते नजर आएंगे। एक दूसरे के साथ ज्यादा से ज्यादा आप घुल मिल कर रहेंगे। कुछ गिफ्ट या उपहार देने की कोशिश करेंगे। शादी विवाह की चर्चाएं कर सकते हैं। तो कन्या राशि के जातकों आज आपके दाम्पत्य जीवन के साथी के साथ भी बेहतर स्थिति देखने को मिलेगी।
आज आप अपने घरेलू जीवन पर काफी व्यस्त दिखाई देंगे। आज आपके यानी ग्रहों की स्थिति काफी अच्छी है, जिसके कारण सीधा लाभ होगा। पराक्रम में वृद्धि देखने को मिलेगी कन्या राशि के जातकों। आज आपको मनचाही सफलता मिलेगी। अगर आज आप बिजनेस व्यापार में कहीं पर भी इन्वेस्ट करना चाहते हैं कन्या राशि के जातकों, तो निश्चित तौर पे आज आपको सफलता जरूर मिलती नजर आएगी। आज आपके सोचे हुए कार्य पूरे होंगे कन्या राशि के जातकों। और आज लॉटरी सट्टा में अगर अपना भाग्य आजमाना चाहते हैं तो निश्चित तौर पे आज आपको डबल मुनाफा देखने को मिलेगा। और कन्या राशि के जातकों, अगर आपने पहले से जमीन प्रॉपर्टी में या फिर आप जैसे कि शेयर मार्केटिंग के क्षेत्र में अगर पहले से निवेश किया हुआ है तो भी आज आपको अच्छा खासा धन लाभ हो सकता है। आज आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। साथ ही आज साझेदारी में बिजनेस व्यापार करते हैं कन्या राशि के जातकों, तो निश्चित तौर पे आज आपको सफलता जरूर मिलती हुई नजर आएगी। कन्या राशि के जातकों, एक चीज का ध्यान रखें, आज किसी अजनबी व्यक्ति पर भरोसा बिल्कुल ना करें। अजनबी अजनबी लोगों से दूरी बनाए रखें लेन देन के मामले में, खासकर लेन देन के मामले में बड़ी जवाबदारी छोड़कर कहीं ना जाएं, क्योंकि अगर आप जाते हैं तो कहीं ना कहीं पीठ पीछे आपकी कोई आपके पीछे कुछ नुकसान करने की सोच सकता है। हालांकि शत्रु विरोधी गतिविधियों से भी आज आपको सावधानी बरतने की जरूरत है। कन्या राशि के जातकों, पड़ोसियों से उलझने ना हो, ये भी ध्यान रखने की आवश्यकता है। कहीं पर भी कोई विवाद चल रहा है कन्या राशि के जातकों, तो वहां पर आपको तीसरा पक्ष बनकर नहीं जाना है, नहीं तो आप पर भी भारी पड़ सकता है। सेहत का जरूर ध्यान रखें। सेहत संबंधी हालांकि प्रॉब्लम कुछ नहीं रहेगी। पिताजी के सेहत में और माताजी के सेहत में सुधार देखने को मिलेगा। जो पहले हॉस्पिटलाइज खर्च बढ़ रहे थे उसमें कमी देखने को मिलेगी कन्या राशि के जातकों। और आपका सेहत और आपके जीवन साथी का सेहत काफी उत्तम रहने वाला है। कन्या राशि के जातकों, आज घरेलू जीवन की बात करें तो घरेलू जीवन काफी अच्छा रहेगा, क्योंकि आज आपके घर परिवार में शुभ मंगल कार्य हो रहे हैं, शादी विवाह संपन्न हो रहे हैं, धर्म कर्म के कार्य हो रहे हैं। धार्मिक कार्यों में कन्या राशि के जातकों आज आपकी रुचि बढ़ेगी। पिताजी भी धार्मिक कार्यों का आयोजन कर सकते हैं। आज आपका भी सहयोग पूरा होता नजर आएगा धर्म कर्म के कार्यों में। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। सामाजिक गतिविधियों में कन्या राशि के जातकों पूरा पूरा समर्थन करते नजर आएंगे और आज आप पूरी तरह से इंटरेस्टेड भी रहेंगे समाज में लोगों की मदद करते हुए। हालांकि राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हुए हैं तो कन्या राशि के जातकों राजनीति में भी लाभ हो सकता है, बड़ी जवाबदारी जिम्मेदारियां मिल सकती है। हालांकि ये जवाबदारी आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होगी। स्टूडेंट की बात करें तो पढ़ाई लिखाई पर फोकस बना हुआ है। जितना पढ़ाई लिखाई पर फोकस करेंगे स्टूडेंट उतना ही आपके लिए काफ़ी लाभदायक रहेगा। आज घूमने फिरने से बचना होगा। और कन्या राशि के जातकों आज किसी कंपटीशन या फिर किसी एग्जाम की तैयारी में जुटे हुए हैं तो देखिए लाभ होगा, बस आप अपने फोकस पढ़ाई पर बनाए रखें, घूमने फिरने से बचें। आज घर परिवार में बड़े लोगों का सदस्य, जो बड़े लोग हैं आपके, उनका सहयोग प्राप्त हो सकता है या फिर आप अपने से छोटे लोगों का भी मदद कर सकते हैं। पिताजी का सहयोग प्राप्त होगा आपके बिजनेस व्यापार कैरियर में। माता जी का भी सहयोग और आशीर्वाद आपके ऊपर बना हुआ है कन्या राशि के जातकों। कन्या राशि के जातकों अगर जीवन साथी की बात करें तो जीवन साथी आपके साथ खड़े हुए हैं, हर समय आपके साथ कंधे से कंधे मिलाकर खड़े हुए हैं। जीवन साथी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय व्यतीत करते नजर आएंगे। अगर आप महिला हैं तो पुरुष से लाभ होगा, पुरुष है तो महिला से लाभ होगा और महिला है तो पुरुष से लाभ होगा। आज आपको संतान की तरक्की से काफ़ी मन प्रसन्न रहेगा, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। कन्या राशि के जातकों संतान की तरफ से कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है या फिर जीवन साथी के द्वारा संतान को लेकर कोई बड़ी प्लानिंग कर सकते हैं या फिर खुशखबरी मिल सकती है। आज आपको यानी कि कई जगहों पर बहुत ही अच्छी स्थितियों का निर्माण होगा। आज आप अपने पुराने दोस्तों से मुलाकात कर सकते हैं। हालांकि स्वास्थ्य में अगर किसी प्रकार की आपके घर परिवार में किसी सदस्य की गड़बड़ थी तो उसमें सुधार देखने को मिलेगा। पारिवारिक जीवन में जो उथल पुथल पहले थी वो अब नहीं रहेगी और एक बेहतर यानी समय और सबके साथ एंजॉय करते हुए नजर आएंगे। और आज आप काफ़ी दरिया दिली भी किसी के द्वारा दिखा सकते हैं। किसी को आज आप अपनों के बीच यानी कि अपनों के बीच कुछ पैसे दे सकते हैं। हालांकि पैसे लेन देन से बचना होगा। ज़्यादा आप किसी के यानी कि बातों पर आए ना और लेन देन ना करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा कन्या राशि के जातकों। कन्या राशि के जातकों आज आपको कैरियर में आज उपलब्धि हो सक, हो सकती है, जैसे कि आज आपको सैलरी में वृद्धि व प्रमोशन के योग बनते नजर आएंगे। आज आपको बड़ी कंपनी के साथ साथ विदेशों से भी कोई शुभ सूचना मिल सकती है कन्या राशि के जातकों। कन्या राशि के जातकों अगर विदेश में रहते हैं तो विदेश में आपको कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है, शुभ समाचार मिल सकते हैं, चाहे वो जॉब को लेकर हो या फिर किसी बिजनेस व्यापार में या फिर घूमने फिरने का मौका मिल सकता है। अगर कोई अपना अपना व्यक्ति रहता है विदेश में तो वहां जाने का आपको मौका मिलेगा, या फिर पढ़ाई लिखाई में आज आपको विदेश जाने का मौका मिलेगा, या फिर किसी अच्छे संस्था में दाखिला लेने का मौका मिलेगा। तो कन्या राशि के जातकों आज काफ़ी खुशियां हैं, इसीलिए तो कहा है खुशी से उछल पड़ोगे। आज आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, भाग साथ निभा रहा है आपका तकरीबन एट्टी परसेंट। तो दोस्तों जाते तो वीडियो को लाइक जरूर करें, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, उसे शेयर करिए। जय शनिदेव।